बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ दो साल के बच्चे का Baby Hijab. ये hijab बहुत ही आसान तरीके से मैंने बनाना सिखाया है। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और मुझे किसी ने कमेंट किया था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। अगर आप भी किसी तरह का hijab सीखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और साथ ही आप मुझे Instagram पर भी फॉलो करिए और मुझे उसकी फ़ोटो आप उस पर सेंड कर सकते हैं, तो मैं उस हिसाब से आपको बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा मीटर फैब्रिक लिया है और ये मैंने सिल्क का फैब्रिक लिया है जो गोल्डन वाला है, और इसके साथ में मैंने अलग कलर का एक प्लेन फैब्रिक लिया है जिसे हम फ्लावर में और रफल में यूज़ करेंगे। और इसी के साथ में मैंने पिंक कलर की लेस भी ली है। तो आपके पास जैसा भी कपड़ा है आप उस हिसाब से बना सकते हैं, बस इसके अंदर एक कॉन्ट्रास्ट कलर का अलग कपड़ा लीजिए ताकि वो अच्छा लगे। तो सबसे पहले हमें hijab की कटिंग करनी होगी। तो हम यहाँ पे पहले कपड़े को खोल लेते हैं। तो देखिए कपड़ा बहुत ज़्यादा नहीं है, हाफ़ मीटर के करीब है ये। इसे पहले हम इस तरह से हाफ़ कर लेंगे। हाफ़ करके हमें इस तरह रखना है। आप चाहें तो इस hijab को सैटिन के कपड़े में भी बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने देखिए कपड़े को इस तरह से बराबर कर लिया है। इसके बाद में हमें इसे क्रॉस करना होगा, यानी जिस तरह से हम अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग करते हैं बिल्कुल उसी तरह से। देखिए मैंने यहाँ पे क्रॉस कर लिया इसे। इसे मैं टर्न कर देती हूँ क्योंकि साइड में आप देख सकते हैं कपड़ा यहाँ पे छोटा बड़ा है। इससे पहले हम बराबर करेंगे, उसके बाद में हम मेजरमेंट कर लेते हैं। इस कॉर्नर से हम यहाँ तक देखेंगे कितना कपड़ा है। तो यहाँ पे मुझे ट्वेंटी इंच मिल रहा है। तो मैं इसकी लंबाई इतनी रखूँगी क्योंकि ये दो साल के बच्चे का है तो उसके लिए काफ़ी इतनी लेंथ। तो ट्वेंटी पे हम इस तरह से बराबर मार्क करते हुए चले जाएंगे और इसे बिल्कुल हमें इस तरह से सर्कल शेप देना है। इसे हम डार्क करके उसके बाद में यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे। इस तरह से अगर आप कटिंग करेंगे तो आपका जो hijab है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है और इसमें काफ़ी फ्लेयर भी आ जाता है। तो इसे देखिए मैंने इस तरह से कट कर लिया है। अब इसके साइड वाले कपड़े को हम निकाल देते हैं इस तरह से। जो बचा हुआ कपड़ा है हम उसकी कैप बना देंगे। इसे मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसके अंदर घेरा बन गया है। अभी जो सामने वाला हिस्सा है ये हमारा फेस वाला हिस्सा रहेगा और बाकी जो नीचे का हिस्सा है हम उसे Silai कर देंगे। तो हमें यहाँ पे फेस का राउंड लेना बहुत ज़रूरी है। आप बच्चे का नाप ले लीजिए। और साथ में देखिए मैंने जो ये कपड़ा लिया है इसकी हम रफल बनाएंगे और इसी के साथ में हम थोड़ा सा लेस भी यूज़ करेंगे। और लेस मुझे नीचे भी लगानी है और थोड़ी सी मैं कैप के ऊपर भी लगाऊंगी। तो आपको फेस का नाप लेना बहुत ज़रूरी है बच्चे का। आप हेयरबिन की तरह बिल्कुल उसको मेजर टिप को रखिए फेस पे, तो आपको उसकी पूरी गोलाई मिल जाएगी। तो उसका हाफ आपको लेना है। तो यहाँ पे मैं साढ़े आठ इंच ले रही हूँ। ऊपर के हिस्से पे हम कैप लगा देंगे और जो थोड़ा सा हिस्सा बचेगा वहाँ पे हम Silai लगा के छोड़ देंगे उसको। और फिर नीचे वाले हिस्से पे हमें पूरा पैक कर देना है। और यहाँ पे मैं देखिए मैंने नॉच लगा दिया है जहाँ तक हमें फेस का हिस्सा खुला छोड़ना है।
अब हमें रफल बनाना है तो यहाँ पे मैंने प्लेन वाला फैब्रिक लिया है। इसकी चौड़ाई मैंने 2.5 इंच ली है और इसकी लंबाई इसे हम पहले हाफ़ कर देते हैं इस तरह से। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ से यहाँ तक देखिए मैंने 20 इंच लिया है, यानी टोटल मेरी जो लंबाई है वो 40 इंच है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले इसे इस तरह से हाफ़ फोल्ड करना है। तो इसे फोल्ड करके पहले हम इसे पिनअप कर लेते हैं, क्योंकि हमें पिनअप करने के बाद में बिल्कुल सीधी Silai इस पर लगानी है। इसके बाद में हमें इसके ऊपर प्लेट्स डालनी है इस तरह से, थोड़ी थोड़ी दूर पे हम डालेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह गैदर्स भी कर सकते हैं बड़ी Silai करके। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमें Silai करनी होगी, जैसे मैंने आपको बताया था, बिल्कुल सीधी Silai हम इसके ऊपर लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी Silai लग चुकी है। अब हम इसके अंदर छोटे छोटे प्लेट्स बनाएंगे इस तरह से, और हाफ हाफ इंच की दूरी पे देखिए मैंने बनाया है। तो आपको अगर ये मुश्किल लगे तो आप सिर्फ गैदर भी कर सकते हैं। तो हमारे यहाँ पे रफल देखिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम इसे जो है कैप में लगाएंगे। तो कैप काटने के लिए मैंने यहाँ पे बचा हुआ कपड़ा लिया है, इसे हम क्रॉस करेंगे। और कैप का नाप भी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, यानी एक आईब्रो से लेके दूसरे आईब्रो तक आपको नाप लेना है, जैसे मैंने आपको इमेज में दिखाया है। तो मैंने यहाँ पे देखिए इसकी लंबाई आठ इंच ली, आप साढ़े आठ इंच भी ले सकते हैं, और इसकी चौड़ाई मैंने टू पॉइंट फाइव इंच ली है। इसे हम इस तरह से कट कर देंगे। उसके बाद में हाफ फोल्ड कर देंगे और हाफ फोल्ड करने के बाद में हमें इसे मार्क करना है, यानी हमने इसकी लंबाई जो आठ इंच ली थी, अब हम इसमें चार इंच पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे चार इंच पे देखिए मैंने निशान लगा दिया। इसे हम इस तरह से शेप देंगे और शेप देने के बाद में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। ये कैप मैं थोड़ी छोटी बना रही हूँ क्योंकि हम ये छोटे बच्चे का बना रहे हैं। आप चाहें तो थोड़ी सी बड़ी भी कर सकते हैं। हम क्योंकि इसके अंदर रफल लगाने वाले हैं इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी छोटी ही कैप रखी है। इसे अब हम खोल देते हैं इस तरह से। और खोलने के बाद में क्योंकि हम इसके बीच में रफल लगाएंगे तो हमें ये कपड़ा जो है वो दो हिस्से में डिवाइड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे कटिंग कर देते हैं। इसे हमने दो हिस्से में देखिए इस तरह से कट कर लिया है। अब हमें इसमें रफल लगाना है तो सीधा हिस्सा मैंने ऊपर रखा है और इस रफल को भी हम इस तरह से अंदर की तरफ कर देंगे और बिल्कुल सीधी Silai लगा के हमें इसे अटैच करना है। तो इसके ऊपर ही हमें बिल्कुल सीधी Silai लगाते चले जाना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने रफल लगा दिया है। अब जो दूसरा वाला हिस्सा है उसे भी हमें इसके ऊपर ही अटैच करना है। तो हम इसे इस तरह से रखेंगे और दूसरे हिस्से को हम उल्टी तरफ ऊपर कर देंगे और इससे पहले हम पिन से सिक्योर कर देते हैं ताकि ये हिले नहीं। और जब हम दोबारा से Silai लगाएंगे तो हम कपड़े को टर्न कर देंगे और जो हमने पहली Silai लगाई थी बिल्कुल उसी के ऊपर हमें डबल Silai करनी है। यहाँ पे देखिए मैंने पिन लगा दिया है और जो एक्स्ट्रा रफल्स है उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो जो Silai हमें दिखाई दे रही है बिल्कुल उसी के ऊपर हमें Silai लगानी है।
तो यहाँ पे देखिए हमने Silai लगा दी, इसे मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ। एक्स्ट्रा देखिए हमने कट कर लिया है, इसे हम खोल देंगे इस तरह से। उसके बाद में इसके ऊपर आप चाहें तो सीधी Silai लगा सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम यहाँ पे लेस लगाने वाले हैं तो इस लेस को हम डायरेक्ट इसके ऊपर ही रख के एक Silai से इसे अटैच कर देंगे इस तरह से, ताकि ये और ज़्यादा खूबसूरत लगे। देखिए बहुत ही आसान है ये। अब मैं आपको बताऊंगी कि हमें किस तरह से इसे अटैच करना है हमारे hijab में। तो hijab का जो ये ऊपर वाला सेंटर वाला पार्ट है यहाँ पे मैंने मार्क कर लिया है और साथ ही मैंने यहाँ पे कैप के सेंटर में भी मार्क किया है। देखिए हम इसे इस तरह से यहाँ पे लगाएंगे और जो थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा यहाँ पे हम फोल्ड कर देंगे और नीचे वाले हिस्से पे हमें सीधी Silai लगानी है। तो इस कैप को अटैच करने से पहले आपको ये वाले हिस्से को इस तरह से फोल्ड करना होगा। आप चाहें तो दो बार फोल्ड कर सकते हैं, लेकिन इस कपड़े की किनारे आप देख सकते हैं इसकी किनारे पे इस तरह की आवट है, तो मुझे यहाँ पे डबल फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने कपड़े को कटिंग किया है और धागा निकल रहा है वहाँ से तो आप इसे डबल फोल्ड करिए। तो इसे सिंगल फोल्ड करके हमें बिल्कुल सीधी Silai लगा देनी है जहाँ से हमने मार्क किया था चेहरे की पूरी गोलाई। तो देखिए मैंने यहाँ पे Silai लगा दी है। अब इसका सेंटर पार्ट हम लेंगे और हमारी कैप का सेंटर पार्ट लेंगे। कैप को नीचे हमें रखना है और हम इसके ऊपर इस तरह से पिन लगा देते हैं ताकि ये अटैच हो जाए। और किनारी पर से जो रफल है उसे हमें अंदर की तरफ करके ही रखना है ताकि वो रफल का जो साइड वाला हिस्सा है वो बिल्कुल दिखाई ना दे। और दूसरी तरफ भी हमें इसी तरह से पिन अप कर लेना है। अब हम इसे लगाएंगे तो बिल्कुल किनारे पर से हम लगाते जाएंगे और जो पिन हमने लगाई थी वो हम निकालते जाएंगे साथ में। तो ये देखिए एक ही Silai से जो है हमारी ये कैप बहुत ही आसानी से लग जाती है। ये hijab बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है बनाना अगर आप इस तरह से बनाएंगे। और भी hijab की वीडियो मैंने अपलोड की है, आप मेरे चैनल पे ज़रूर देखिएगा। छोटे बच्चों का hijab मैंने बहुत ज़्यादा बनाया है और बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बनाना सिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारी कैप जो है वो अटैच हो चुकी है, तो आप देख सकते हैं। अब हमें सामने वाले हिस्से पे Silai लगानी, यानी ये जो खुला वाला हिस्सा है सामने का, हमें इसे सामने से बिल्कुल पैक करना है। तो सबसे पहले हमें जो फेस की गोलाई हमने छोड़ी थी साढ़े आठ इंच, यहाँ पे इतनी दूर हमें मार्क करके छोड़ देना है। बाकी हिस्से को हम Silai लगा देंगे। यहाँ पे देखिए मैंने मार्क कर दिया है, बिल्कुल सीधी Silai से हमें इसे बंद कर देना है। और नीचे अगर आप चाहें तो डबल फोल्ड कर दें या फिर सिंगल फोल्ड करके आप डायरेक्ट लेस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम पहले Silai लगा देते हैं। इस Silai को भी हम डबल कर लेंगे ताकि ये मज़बूत रहे। तो यहाँ पे देखिए हमारी Silai लग चुकी है, इसे हम निकाल देते हैं। इसे मैं आपको सीधा करके बता देती हूँ। तो आप देख सकते हैं ये जो हमने कैप लगाई बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है और हमने जो इसमें लेस का यूज़ किया है उसकी वजह से ये और ज़्यादा खूबसूरत हो गया। अब हमें नीचे के हिस्से में लेस लगाना है, तो क्योंकि मैंने इसे डबल फोल्ड नहीं किया नीचे, और मैंने देखिए इस तरह से सिर्फ एक बार ऊपर की तरफ फोल्ड किया है सीधी तरफ, और उसके ऊपर मैंने डायरेक्ट लेस रख दी है। इस तरह से हम एक ही Silai में लेस को लगा देंगे और बहुत जल्दी और आसानी से लेस जो है वो लग जाती है।
अब लास्ट में जब हमारी जो लेस ख़त्म होगी तो एंड में हमें जो ये एक्स्ट्रा है हम यहाँ से कट करके निकाल देंगे और थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा लेने के बाद में हाफ फोल्ड करेंगे अंदर और इसके ऊपर बराबर करते हुए डबल Silai लगा के हम इसे अटैच कर देंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से हमने इस लेस को इसके ऊपर लगा दिया है और हमारा hijab भी जो है वो रेडी हो चुका है। और इस hijab को और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक फैब्रिक फ्लावर बनाने वाली हूँ, तो जिसकी चौड़ाई और लंबाई मैंने 2.5 इंच ली है, यानी हमें एक स्क्वायर बनाना है इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने देखिए लंबाई जो है वो साढ़े सात इंच ली है इस तरह, और चौड़ाई मैंने यहाँ पे 2.5 इंच ली है। हमें यहाँ पे 5 स्क्वायर की ज़रूरत होगी। आप चाहें तो रेडीमेड फ्लावर भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने सोचा जो फैब्रिक बचा है क्यों ना इसी से फ्लावर बनाया जाए और बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी लगता है अगर आप घर के बचे हुए कपड़े से फ्लावर बनाएंगे तो। इस तरह से हम इसे देखिए कट कर लेंगे। इसे मैंने डबल इस तरह से कटिंग किया है। उसके बाद में दोबारा से हम यहाँ से भी कट कर लेंगे, यानी हमारे पास ये दो पट्टियाँ तैयार हो जाएंगी। अब हमें इसे फोल्ड करना है इस तरह, यानी तीन बार में इस तरह से फोल्ड करके हम इसकी कटिंग कर लेंगे। आपको जो भी आसान तरीका लगता है आप उस तरह कट कर सकते हैं। उसके बाद हम कपड़े को इस तरह से क्रॉस में फोल्ड करेंगे और बिल्कुल किनारे पर से मिलाते हुए बीच में लेकर आएंगे। और दोनों तरफ से करके आप चाहें तो डायरेक्ट धागे से भी बांध सकते हैं या फिर लाइटर से भी जला सकते हैं, लेकिन यहाँ मैं सुई धागे से बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे हमें सुई धागे से बड़ा बड़ा टाका लगाना है इस तरह से। इस तरह से लगाने के बाद में हम धागे को खींच लेंगे और बिल्कुल इसी तरह से हमें दूसरी तरफ भी करना है। इस तरह से जो फ्लावर का पेटल है वो जल्दी बन जाता है। तो एक तरफ से देखिए मैंने खींच लिया है, दूसरी तरफ से भी हमें इसी तरह से करना है। इस कॉर्नर तक हम लेकर आएंगे धागे को और फिर हमें इसे आराम से खींच लेना है। तो खींचने के बाद में इसे मैंने अच्छी तरह सिल दिया और हमारी यहाँ पे एक पैटर्न तैयार हो गई। इसी तरह से हमें सारे पैटर्न्स बना देने हैं। तो मेरे सारे पैटर्न्स देखिए बना के रेडी हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर एक साथ में Silai लगाते चले जाएंगे, यानी कि हमें धागे में सब एक साथ में पिरोना है। तो हम इसे एक के बाद एक इस तरह से पक्का करते चले जाएंगे Silai करके। तो यहाँ पे देखिए हमारा फ्लावर जो है वो बन चुका है, सिर्फ हमें इसे जॉइंट ही करना था। और ये बनने के बाद में हम इसके ऊपर बटन्स लगाएंगे। तो यहाँ पे मेरे पास आप देख सकते हैं चार किस्म के बटन हैं, जो भी आपको पसंद हो, जैसा भी हो आपके पास आप लगा सकते हैं। अगर आपके पास कोई फ्लावर वाली नहीं है तो सिंपल डायमंड भी आप इसके ऊपर स्टिक कर सकते हैं, या फिर इस तरह की शर्ट की बटन है तो वो भी लगा सकते हैं, या फिर ऐसी मोती है तो वो भी आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो है सिंपल इसे इस तरह से मैंने यहाँ पे सुई धागे से लगाया है, आप चाहें तो इसे ग्लू से भी स्टिक कर सकते हैं। अब हमने जो अपना hijab बनाया था इसे हम और खूबसूरत बनाने के लिए यहाँ पे इस फ्लावर को अटैच कर देंगे। बच्चों के ऊपर जब ये पहनते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। तो इसे मैंने देखिए इस तरह से सुई धागे से ही लगा रही हूँ, आप चाहें तो ग्लू गन से भी लगा सकते हैं। बहुत ही आसानी से इस तरह से ये फ्लावर लग जाता है और ज़्यादा वक्त भी नहीं लगा इस फ्लावर को बनाने में।
तो यहाँ पे हमारा Baby Hijab बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये दो साल के बच्चे के हिसाब से मैंने बनाया है। बच्चों के हाइट के हिसाब से आप इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जब भी आप hijab का नाप लें तो बच्चों के सर से लेके उसकी कमर तक का आप नाप ले लीजिए। अगर आपको थोड़ा सा छोटा बनाना है तो आप शोल्डर से थोड़ा नीचे तक भी नाप ले सकते हैं। और ये hijab जो है वो बचे हुए कपड़े में आराम से बन जाता है। ये जो कपड़ा मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ये कमीज़ का बचा हुआ कपड़ा है। मैं ज़्यादातर कपड़े नहीं खरीदती हूँ hijab बनाने के लिए, घर के बचे हुए कपड़ों से ही hijab बन जाता है। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।